नमस्कार साथियों, रामानुज के विशिष्टाद्वैत वेदांत में हम आज दूसरा व्याख्यान प्रस्तुत कर रहे हैं। इसका टॉपिक है सगुण ब्रह्म। सगुण ब्रह्म यानी ईश्वर। उपनिषद में ब्रह्म के दो स्वरूप का वर्णन मिलता है। कहीं पर उसे निर्गुण कहा गया है, कहीं पर उसे सगुण कहा गया है। शंकर के दर्शन में यही बात कि ब्रह्म निर्गुण है या सगुण, इस कठिनाई को हल करने के लिए उन्होंने माया का सहारा लिया और उन्होंने ब्रह्म के निर्गुण स्वरूप को ही पारमार्थिक सत्य स्वीकार किया और सगुण ब्रह्म अर्थात ईश्वर को उन्होंने पारमार्थिक सत्य के रूप में स्वीकार नहीं किया। रामानुज जो कि भक्त दार्शनिक हैं और वो इन बातों से सहमत भी नहीं है, लेकिन ये कठिनाई तो बनी रहती है कि ब्रह्म को निर्गुण भी कहा गया है और सगुण भी कहा गया है। अब इसमें समन्वय ही सबसे बड़ी कठिनाई वेदांतियों की सदैव रही है। तो सबसे पहले शंकर निर्गुण ब्रह्म को परम तत्व मानते हैं, रामानुज सगुण ब्रह्म को ही स्वीकार करते हैं। रामानुज के अनुसार श्रुतियों का एकमात्र तात्पर्य सगुण ब्रह्म को स्वीकार करना ही है। उनके अनुसार सगुण ब्रह्म के ही बारे में बात की गई है। तो फिर प्रश्न वही कि श्रुतियों में तो निर्गुण और निराकार ब्रह्म का भी वर्णन मिलता है, तो क्या निर्गुण ब्रह्म निष्प्रयोजन है? श्रुतियों का मंतव्य व्यर्थ है? रामानुज का कहना है कि ब्रह्म का निर्गुण और निराकार वर्णन केवल ब्रह्म और जीव में भेद बतलाने के लिए ही किया गया है। ब्रह्म को केवल निर्गुण कहने से कोई तात्पर्य नहीं है। वह जीव से प्रकार से भिन्न है, इसके बारे में बताने के लिए ऐसी बात कही गई है। जब उपनिषदों में ब्रह्म को निर्गुण कहा जाता है तो उसका तात्पर्य यह है कि ब्रह्म में जीव के गुणों का अभाव है या ईश्वर या ब्रह्म जीव से भिन्न है, क्योंकि जीव को अल्पज्ञ, अपूर्ण और शांत कहा गया है, शांत माना गया है, अपूर्ण माना गया है, अल्पज्ञ माना गया है। किंतु ईश्वर सर्वज्ञ, पूर्ण और अनंत है और इसी कारण ईश्वर को जीव से भिन्न बताने के लिए उसे निर्गुण कहा गया है। जीव एक रचना है, कृति है, सृष्ट है और ईश्वर सृष्टि करता है, रचनाकार है। जीव रक्षित और शासित है, किंतु ईश्वर रक्षक है और शासक है।
तो तात्पर्य इतना ही है निर्गुण कहना, कहने का कि उसमें प्राकृतिक या मानवीय गुणों का अभाव है, इसलिए उसे निर्गुण कहा गया है। फिर रामानुज कहते हैं कि किसी भी वस्तु की सत्ता सगुण या सविशिष्ट ही होती है या गुण विशिष्ट होती है। सगुण होने से ही वस्तु की सत्ता वचनों या शब्दों के माध्यम से वर्णन की जा सकती है। और जो वस्तु गुण रहित हो, वह तो शब्दों के भी परे रहेगी, उसको फिर शब्दों से नहीं बताया जा सकता, क्योंकि हम किसी भी बात की चर्चा करते हैं, किसी भी वस्तु के बारे में बताते हैं तो बात क्या करते हैं, उसके गुणों की ही बात करते हैं। और यदि कोई निर्गुण है तो फिर उसका वर्णन शब्दों से परे हो जाता है। परंतु हम देखते हैं कि श्रुतियों में, उपनिषदों में ब्रह्म का वर्णन शब्दों द्वारा किया गया है, हम पाते हैं उसमें। जैसे छांदोग्य उपनिषद में कहा गया है कि ब्रह्म मनोमय, प्राणमय, प्रकाश स्वरूप, सत्य संकल्प, सर्वमय, सर्वगंध, सर्वरस आदि है। ब्रह्म का वर्णन मिलता है, शब्दों के माध्यम से मिलता है। जो वस्तु निर्गुण हो उसका वर्णन संभव ही नहीं है। ईश्वर को तो गुणों का धाम कहा है रामानुज ने। ब्रह्म अनंत गुणों का धाम है, तो स्पष्ट है कि सगुण ब्रह्म की मान्यता श्रुति सम्मत है। ब्रह्म सगुण है, जब उसके गुणों का इतना वर्णन मिलता है तो श्रुतियों में भी ब्रह्म को सगुण ही माना गया है। परंतु वह सत्य, ज्ञान, आनंद आदि श्रेष्ठ गुणों का धाम है। मानवीय गुणों का अभाव बताने के लिए उसे निर्गुण कहा गया है, किंतु उसमें सत्य, ज्ञान आदि जो श्रेष्ठ गुण हैं वो उसमें आप आए जाते हैं। और गुणों का धाम होने के कारण ही ईश्वर भगवान कहलाता है। भगवान होने से वह ऐश्वर्य, धर्म, यश, श्री, ज्ञान और वैराग्य आदि छह गुणों का धाम माना जाता है। भगवान के जो छह गुण हैं ये सारे वैष्णव संप्रदाय के लोग स्वीकार करते हैं और ये मानते हैं कि ये सभी गुण ईश्वर के स्वाभाविक गुण हैं। रामानुजाचार्य ईश्वर के आठ गुण स्वीकार करते हैं। जैसे हमने देखा कि ऐश्वर्य, धर्म, यश, श्री, ज्ञान और वैराग्य, इन छह गुणों से ईश्वर युक्त है। लेकिन रामानुज आठ गुणों को मानते हैं और दो अन्य गुण सत्य, संकल्प और निष्पाप, ये दो गुण और जोड़ देते हैं।
और ईश्वर के आठ गुणों को वो स्वीकार करते हैं। इसे गुणाष्टक कहा जाता है। ये जो गुणाष्टक हैं, ये ईश्वर के स्वरूप के परिचायक हैं। इन गुणों के अतिरिक्त वह सृष्टि का कर्ता और स्वामी भी है। श्रुतियों में उसे सृष्टि का अंतर्यामी सूत्रधार कहा गया है। वह सृष्टि को उत्पन्न करता है, पालन करता है और संहार करता है। उसे सबका स्वामी और सभी व्यक्तियों, सभी प्राणियों के कर्मों का अध्यक्ष भी बताया गया है। जीवकृत पाप और पुण्य के लिए फल का विधान वही करता है। आप जो भी कर्म करते हैं, उसका पाप और पुण्य का जो फल है, उसका विधान ईश्वर के द्वारा ही किया जाता है। वह कर्तु, अकर्तु तथा अन्यथा कर्तु सब में वह समर्थ है। अतः उसे ही सर्वशक्तिमान और सर्वशक्ति संपन्न कहा गया है। इसके अतिरिक्त ईश्वर दया का धाम है, करुणा का सागर है और वह इस पूरे जगत को अपने पुत्र के समान प्यार करता है। दीन दुखियों की सहायता करता है, भक्तों पर अनुग्रह करता है, अतः वह भक्त वत्सल कहता है। शरणागत भक्तों की रक्षा करता है। भक्त शरणागतों की रक्षा के लिए वह भिन्न भिन्न प्रकार के अवतार लेता है। अब हम बात करें ईश्वर के स्वरूप पर। रामानुज ने ईश्वर के पाँच स्वरूप स्वीकार किए हैं, जो कि हम बात करेंगे इस पर। सबसे पहला है परब्रह्म। वासुदेव उसका स्वरूप है। यह पारमार्थिक सत्य है, काल, देश, स्थिति इन सबसे परे है। वह रूप के परे है। ईश्वर का जो ये स्वरूप है, इसमें ज्ञान, शक्ति, ऐश्वर्य, बल, वीर्य और तेज नामक षड्गुण सर्वदा विद्यमान रहते हैं। कभी उससे वो च्युत नहीं होता। किसी भी परिस्थिति में, किसी भी रूप में ये सारे गुण जो हैं उसमें विद्यमान रहते हैं और इस रूप में वह अपने वैकुंठ धाम में निवास करते हैं। दूसरा है व्यू। व्यू का अर्थ है संसार की रक्षा के लिए, करुणा के कारण और संसार की लीला के लिए ईश्वर का ये स्वरूप दिखलाई पड़ता है। संकर्षण, प्रद्युम्न, अनिरुद्ध आदि रूप ईश्वर की लीला रूप है। ज्ञान और बल जो है वो संकर्षण के रूप में हमारे समक्ष आता है। ऐश्वर्य और वीर्य प्रद्युम्न के रूप में हमारे समक्ष आता है। शक्ति और तेज अनिरुद्ध में प्रकट होता है। इनमें प्रद्युम्न से संहार होता है। अतः ईश्वर का यह रूप सृष्टि पालन और संहार के लिए है। तो संसार का पालन करने के लिए और उसका संहार करने के लिए वो व्यू अवतार लेते हैं। फिर है विभव अवतार।
यह भगवान का साक्षात धरती पर अवतार है। भक्तों पर अनुग्रह करने के लिए, साधुओं की रक्षा के लिए, दुष्टों का दमन करने के लिए अनंत गुणों से युक्त परम धाम परमात्मा धरती पर आते हैं। अज होने के बाद भी जन्म लेते हैं और भिन्न भिन्न प्रकार के अवतार जैसे मत्स्य, नरसिंह, वामन, परशुराम, राम, कृष्ण आदि रूपों में इनका अवतार अवतरण धरती पर होता है। तो यह धरती पर भगवान का विभव है, अवतार है। फिर है अंतर्यामी। यह भक्तों के अंतर मन में निवास करने वाले भगवान हैं। यह सभी प्राणियों के भीतर ईश्वर का निवास है और इसी रूप से भगवान मानव हृदय में या मानव के अंतःकरण में निवास करते हैं और व्यक्ति द्वारा किए गए अच्छे और बुरे कर्मों के कारण उसे स्वर्ग, नरक आदि फलों को प्रदान करते हैं। अंतर्यामी के रूप में ईश्वर एक नियंता है, नियंता रूप है। इस रूप में वह कर्मों का अध्यक्ष है और मानव द्वारा किए गए अच्छे और बुरे कर्मों का फल देता है और उन्हें स्वर्ग, नरक उस प्रकार के कार्यों में रत कराता है। फिर है, यह सभी प्राणियों के भीतर ईश्वर का निवास है। इसी रूप में भगवान मानव हृदय में या अंतःकरण में निवास करते हैं। फिर है अर्चावतार। ईश्वर इस रूप में मूर्ति विशेष के रूप में गृह, ग्राम, नगर आदि में निवास करता है। यह मूर्ति में भगवान का उपास्य देव रूप है। जो हम मूर्तियों में भगवान की उपासना करते हैं, उसमें भी, उसे भी रामानुज ने ईश्वर का स्वरूप कहा है, जिसे अर्चा अवतार कहते हैं। तो उपरोक्त ईश्वर के पाँच स्वरूपों से रामानुज की ईश्वर संबंधी अवधारणा स्पष्ट हो जाती है। रामानुज स्पष्ट है, सगुण ब्रह्म को ही परम तत्व मानते हैं। ईश्वर का कारण और कार्य स्वरूप में क्या संबंध है, देखें हम। ईश्वर ही कारण और कार्य दोनों है। सृष्टि के रूप में, जड़ के रूप में, सभी रूप में ईश्वर सभी का कारण है और सभी कुछ ईश्वर ही है। प्रलय काल की अवस्था में वह एकदम सूक्ष्म रूप होता है और उस समय वह ब्रह्म कहलाता है और सृष्टि काल में चित अचित से सृष्टि कर वह स्थूल बन जाता है।
कारण और कार्य सूक्ष्म और स्थूल एक ही तत्व के दो ही रूप हैं। एक व्यक्त अवस्था है, एक अव्यक्त अवस्था है, एक सूक्ष्म अवस्था है और एक स्थूल अवस्था है, दोनों एक ही हैं। कारण रूप सूक्ष्म है, कार्य रूप स्थूल है। तो स्पष्ट है कि वस्तुतः ईश्वर एक है, अद्वैत रूप है। सृष्टि करने के बाद भी उसकी अनंतता समाप्त नहीं होती, वह शांत नहीं हो जाता। सृष्टि और प्रलय उसकी इच्छा मात्र है। प्रलय करके वह प्राणियों को दंड देता है और पुनः अपनी इच्छा के अनुसार सृष्टि को उत्पन्न करता है। वही सृष्टि की रक्षा करता है, अतः वह लोक रक्षक भी है। लोक रक्षा और भक्तों पर कृपा करने के लिए ही विभिन्न प्रकार के अवतार ग्रहण करता है, परंतु मनुष्य आदि के रूप में अवतार ग्रहण कर वह मानव के समान शांत और अपूर्ण नहीं रहता। वह अवतार रूप में भी अनंत ज्ञान, ऐश्वर्य और शक्ति से संपन्न रहता है। अतः सगुण ब्रह्म या ईश्वर ही रामानुज ने परम तत्व स्वीकार किया है और इसी परम तत्व को हम ब्रह्म, पुरुषोत्तम या वासुदेव कहते हैं। वासुदेव सर्वज्ञ, सर्वशक्ति संपन्न और भक्तवत्सल हैं। वे अनंत गुणों के भंडार, जगत व जीव के नियामक हैं। नारायण या वासुदेव सगुण होकर भी निर्गुण कहलाते हैं। उन्हें निर्गुण कहने का तात्पर्य बस इतना ही है कि मानवीय दुर्बलताओं से परे हैं। मानव में राग, द्वेष आदि हे गुण निवास करते हैं, लेकिन भगवान सभी सद्गुणों का भंडार है। यह सगुण ब्रह्म या ईश्वर है और जगत का एकमात्र आधार है। जीव और जगत की सृष्टि करते हुए भी वह हमसे भिन्न है। अब जीव और जगत में भेद। वेदांत में तीन प्रकार के भेद स्वीकार किए गए हैं। विजातीय भेद, यह भेद विभिन्न वर्गों का भेद है, जैसे मनुष्य और पशु में, गाय और भैंस में जो भेद है वह विजातीय भेद कहलाता है। यानी दो विभिन्न प्रकार की जातियों में जो भेद होता है वह विजातीय भेद कहलाता है। दूसरा है सजातीय भेद। एक ही जाति की दो वस्तुओं में जो भेद होता है, जैसे गाय और गाय में जो भेद है वह विजातीय भेद कहलाता है। यानी एक ही जाति या वर्ग के दो वस्तुओं के बीच में जो भेद है वह सजातीय भेद है। फिर है स्वगत भेद। एक ही वस्तु के दो हिस्सों या अंगों में जो भेद होता है वह स्वगत भेद कहलाता है। जैसे गाय की पूंछ और सींग में जो भेद है वह स्वगत भेद कहलाता है। रामानुज ब्रह्म में सजातीय और विजातीय भेदों को स्वीकार नहीं करते। जीव और जड़ दोनों एक दूसरे से भिन्न हैं, लेकिन इसलिए वो ब्रह्म में स्वगत भेद को स्वीकार करते हैं। ईश्वर शरीर के दोनों अंग हैं, जीव और जड़, परंतु इन अंगों में भेद है। यही ब्रह्म का स्वगत भेद है। शंकराचार्य तीनों भेदों को स्वीकार नहीं करते, लेकिन रामानुज चित्त और अचित की भिन्नता के कारण ईश्वर में स्वगत भेद को स्वीकार करते हैं। आज हम इतनी बात करेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।